नमस्कार, आदाब। आप सभी का स्वागत है न्यूज़क्लिक के अंतर्राष्ट्रीय राउंडअप में। आज हम चर्चा करने वाले हैं वेनेज़ुएला के तख्ता पलट पर, और इस बात में हम सबको और समझाने के लिए इसी विषय में हमारे साथ हैं प्रबीर पुरकायस्था। आपका स्वागत स्वागत है प्रबीर। तो सबसे पहले तो वेनेज़ुएला में राजनीतिक जो गतिविधियां हैं एकदम गर्मा रही हैं और एक तख्ता पलट की कोशिश की जा रही है। एक जुआन गोइडो के नाम से जो एक आदमी है जो कि क्लेम कर रहे हैं कि वो प्रेसिडेंशियल पोजीशन पर आ सकते हैं और Maduro को जो है हटाने की पूरी तरह से कोशिश की जा रही है, जिसका आ, सीधा संबंध यूएस के साथ भी देखा जा रहा है कि किस तरह से वो कोशिश कर रहे हैं वहाँ के राजनीतिक उथल-पुथल में आ, और उसको गरमाने की माहौल को। तो आप हमारे दर्शकों को समझाइए कि वहाँ पर दरअसल में चल क्या रहा है और इसके किस तरह से इम्प्लीकेशंस रहने वाले हैं, पूरे ही इसका प्रभाव क्या होगा पूरे ही रीजन में।
देखिए, पहली बात तो अमेरिका हमेशा दक्षिण अमेरिका को अपना कॉलोनी की तरह से ट्रीट किया है, जैसे सेंट्रल अमेरिका को भी ट्रीट किया है कि ये लगभग मनरो डॉक्ट्रिन की तहत ये उनकी व्यक्ति व्यक्तिगत मालिकाना की तरह रहे।
जी।
तो ये तो अमेरिकी कॉलोनी एक कह सकते नियो कॉलोनीज के तौर पे, नया उपनिवेश के तौर पे ये इन्होंने इस इसको बहुत दिन तक चलाया। सिक्सटीज़, नाइनटीन सिक्सटीज़, सेवेंटीज़ में वहाँ तख्ता पलट के मिलिट्री डिक्टेटरशिप कायम किया। जो भी वहाँ पर वामपंथी सरकारें थी दूसरे जगहों पे उसको हटाने की कोशिश किया। क्यूबा में कई बार अटैक भी किया, तो बे ऑफ पिग्स बहुत बड़ा किस्सा है जिसके बारे में लोग जानते हैं। पर ये कुछ चंद दशक जो है, पिछले चंद दशकों में इसका कोशिश, अमेरिका का इस तरह का कोशिश कमज़ोर पड़ गया था। अब वहाँ पर वामपंथी कुछ राज्य वहाँ पर बने, वहाँ पर चाहे वो ब्राज़ील पहले लूला के तहत, इसके साथ साथ बोलीविया में मोरा इवो मोरालेस, और सबसे अहम भूमिका जिस पे थी वेनेज़ुएला में Chavez की, ह्यूगो Chavez की एक बहुत बड़ा भूमिका थी वहाँ पर एल्बा रीजन को कायम करना और एक वामपंथी राजनीतिक रुझान लैटिन अमेरिका में पैदा करने।
जी। जी।
तो इसका एक जो परिणाम स्वरूप जो वहाँ पर राइट विंग फोर्सेस कमज़ोर पड़ गए थे, तो अमेरिका कई बार कोशिश किया हर तरह से इसको कैसे पलटा जाए। हुगो Chavez के खिलाफ 2002 में कू का कोशिश हुआ था और भी लगातार इस इस तरह के कायम जारी रहे। और इस वक्त वहाँ पर जिसको कह सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल कू की तरह अमेरिका यहाँ पर अपना दायरा बढ़ाना चाहता है। अब डायरेक्टली मिलिट्री कूस करना मुश्किल है।
जी।
तो ये इस वक्त की परिस्थिति लैटिन अमेरिका में है, जिसमें वेनेज़ुएला इस वक्त शिकार है। इसके पहले ब्राज़ील में हमने देखा लूला को चुनाव लड़ने न देने के लिए वहाँ कर जुडिशियल इंटरवेंशन के ज़रिए उनको ये डिस्क्वालीफाई कर दिया।
हम्म हम्म।
इसके साथ साथ और भी जगहों पे कॉन्स्टिट्यूशनल कूज अमेरिका ने किया है। इस वक्त वेनेज़ुएला में जो कोशिश है उसको हमें देखनी चाहिए। दो हुगो Chavez के खिलाफ जो कूज थी, कोशिश थी, उसके साथ जोड़ के देखना चाहिए।
जी।
2016 में इन्होंने काफ़ी कोशिश किया था तख्ता पलटने के लिए, काफ़ी ऐसे ताकतों को सपोर्ट किया था, समर्थन किया था, पैसा दिया था, जिन्होंने बड़े पैमाने के Maduro के खिलाफ, प्रेसिडेंट Maduro के खिलाफ उन्होंने सड़क पर उतर के काफ़ी जगह पर वायलेंट अटैक्स भी किए, काफ़ी लोग उस पर मरे और उसके तहत राइट विंग एक तरह से वेनेज़ुएला में डिस्क्रेडिटेड हो गई थी।
जी। हम्म हम्म।
तो Maduro इस वक्त 2016 के बाद इस वक्त Maduro धीरे धीरे पॉलिटिकली शक्तिशाली बने हैं। हालांकि वहाँ की आर्थिक हालात बहुत ख़राब है क्योंकि अमेरिकी सैंक्शंस उन पे है और वेनेज़ुएला के ख़ास प्रॉब्लम जो है कि वो सब तेल पर निर्भरशील है। तेल की वो जो बाहर बे, बेचने के ऊपर उसकी अर्थनीति पूरी टिकी हुई है और क्योंकि तेल के दाम अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में पिछले दशक में बहुत गिरा है, उसके वजह से वेनेज़ुएला की आर्थिक संकट बढ़ी है और इसके साथ साथ अमेरिकी सैंक्शंस जो यूनाइटेड नेशंस की वहाँ पर ऑब्जर्वर ने कहा है कि इकोनॉमिक वॉर है, तो इस तरह से इकोनॉमिक वॉर से भी उनकी आर्थिक हालात काफ़ी कमज़ोर है। तो ग्वाइडो की जो आप बात कर रहे थे उसका कोई लीगल बेसिस है नहीं।
जी।
वो अपने आप को कहा कि मैं पुराना जो पार्लियामेंट था उसका मैं प्रेसिडेंट हूँ इस वक्त, तो मैं डिक्लेयर कर रहा हूँ मैं वेनेज़ुएला का प्रेसिडेंट हूँ। और इस डिक्लेरेशन जिसका कोई लीगल बेसिस नहीं है, जबकि Maduro अभी चुनाव जीत जीत के वहाँ पर शपथ लिए हैं, तो उसके खिलाफ एक इस तरह की मनगढ़ंत कहानी के तौर पे कोई अपने आप को प्रेसिडेंट डिक्लेयर कर ले और उसके तहत दुनिया के ऐसे मुल्क जो कि अपने आप को कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय कानून का हम हिफाजत करते हैं, अमेरिका ये दावा करती है, ये दूसरे वेस्टर्न देश जो है, इंग्लैंड, फ्रांस, ये सब कहते हैं कि हम ही दुनिया की देखभाल करते हैं, हम ही इसकी पूरी अंतर्राष्ट्रीय जो ढांचा है उसका हम देखभाल करते हैं।
जी। जी।
सिक्योरिटी काउंसिल पे न जाके आप इस तरह से स्वीकृति किसी प्रेसिडेंट जो कह रहे हैं अपने आप को दे दे, और ये भी दूसरे देश की नेता किसी एक देश के नेता को चुने एक तरह से, अगर ये मान ले तो अंतर्राष्ट्रीय कानून का कोई इसमें ए, क्या कह सकते, कोई क्रेडिबिलिटी नहीं बचती है।
हम्म।
तो ये इस वक्त की स्थिति है और देश के अंदर ग्वाइडो को समर्थन नहीं मिल रही है, समर्थन मिल रही है सिर्फ बाहर से इस वक्त।
और ये हम्म। जी, तो जिस तरह की स्वीकृति भी दी जा रही है, एक मान्यता दी जा रही है और एक तरह से उनका इलेक्टोरल प्रोसेस जो कि एक फेयर इलेक्टोरल प्रोसेस था, उसे भी अंडरमाइन करने की कोशिश की जा रही है। जहां तक कि इंग्लैंड और यूएस की बात करें तो यूके ने उनके गोल्ड के जो एसेट्स थे उन्हें भी सीज करने की कोशिश की है और यूएस ने भी जिस तरह से सैंक्शंस लगाई हैं उससे वेनेज़ुएला में एक तरह से आर्थिक उथल-पुथल का माहौल भी हो गया है। तो उस पर भी अगर हमारे दर्शकों को थोड़ा बताएं।
तो दो चीज़ है इसमें, एक तो है कि वेनेज़ुएला कुछ रिफाइनरीज अमेरिका में जो है उसका वो उनके पास मालिकाना वेनेज़ुएला के पास है, तो वो वो सीज करने की अमरीकी बात कर रहे हैं और ये भी कह रहे हैं जो पैसा वेनेज़ुएला को देना है वो भी नहीं देंगे, वो सब गुआइडो को देंगे।
जी।
ब्रिटेन भी वही कह रही है कि जो यहाँ पर वेनेज़ुएला के सोना रखा हुआ था उनके बैंक में, ये गुआइडो की है, Maduro जो है वो गलत प्रेसिडेंट है, हम उसको नहीं मानते। तो किसी देश की दूसरे देश को प्रेसिडेंट इलेक्ट करने का अधिकार मेरे ख्याल से तो नहीं होनी चाहिए।
बिल्कुल।
तो एक अजीब व गरीब बात चल रही है कि हम ऐसे देश है, हम निर्णय करेंगे कौन दूसरे देश का प्रेसिडेंट है। तो ये तो एक पूरी तरह से का, क्या कहते हैं, काल्पनिक जगत में ये रहना चाहते हैं। पर मेरे ख्याल से दो चीज़ और इस पे देखनी चाहिए। एक तो ये है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे हम जिसको कह सकते हैं एक रूल बेस्ड नियम के अनुसार चलने वाला होनी चाहिए इंटरनेशनल अफेयर्स, जिसके ज़रिए कानून का जो ढांचा है कि सिक्योरिटी काउंसिल में आएगा, सिक्योरिटी काउंसिल जो कहेगा तो उसके आधार पे इंटरनेशनल लॉ फैसला करेगा। मतलब एक देश दूसरे देश में हस्तक्षेप करने का अधिकार नहीं रखता। इसके आधार पे यूनाइटेड नेशंस बनी है, इसके आधार पे यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल है और इसके आधार पे यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के डिसीजन के तहत अंतर्राष्ट्रीय कानून में क्या सही है क्या गलत है ये माना जाता है।
जी।
हम जानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय कानून सिक्योरिटी काउंसिल अमेरिका के पक्ष में कई बार रहा है, फिर भी बचा खुचा जो लीगैलिटी है यही है। अब अमेरिका जो हमेशा कह रहा था पहले कि सिक्योरिटी काउंसिल के ज़रिए हर चीज़ होना चाहिए, जब उसके पक्ष में था, अब जब उसके पक्ष में चीज़ें नहीं जा रही है, अब वो कहती है कि नहीं, अंतर्राष्ट्रीय कानून कोई माने नहीं रखता, हम जो तय करेंगे वही कानून है। अगर ये चीज़ मान रहे, this is what would be called the law of the jungle, कि जंगल की कानून को आप अंतर्राष्ट्रीय स्तर में कायम करना चाहते हो और जिसका लाठी उसकी भैंस, ये वाली राजनीति अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे आप करना चाहते हो, ये इससे निकल के आता है।
हम्म,
नहीं तो फ्रांस में इस वक्त जितना उथल पुथल है उसका ब्राउन वेस्ट या इसको देख के, तो उसके हिसाब से तो वेनेज़ुएला कुछ भी नहीं हो रहा है।
जी।
मनगढ़ंत कहानियां यहाँ बताई जा रही है, अमेरिका मीडिया में, टेलीविज़न में दिखाई जा रही है, जो 2016 का दृश्य है वो दिखाया जा रहा है, जो Maduro के पक्ष में जो समर्थक निकल रहे हैं उसको पेश पेश किया जा रहा है कि उसके विरोध में है।
जी।
जो वहाँ पर गैंग वायलेंस जो कि किसी भी बड़े शहर में रहती है उसको पेंट किया जा रहा है कि ये भी राजनीतिक है। तो इस तरह से एक पूरी क्या कहते हैं मीडिया की कंट्रोल के वजह से, और अमेरिकी वेस्टर्न मीडिया करीब करीब दुनिया के दूसरे मीडिया को भी सप्लाई करती है चीज़ें, तो एक माहौल पैदा किया जा रहा है कि वेनेज़ुएला में बहुत बड़ा कुछ अपराइजिंग जैसा चल रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसा इस वक्त लग नहीं रहा, ऐसा कुछ है। दूसरी बात जो अगर आप देखें कि ब्राज़ील और कोलंबिया जो आप देख सकते हैं लगवा देश है, तो वहाँ पर इनकी वहाँ घुसने की वेनेज़ुएला में संभावना है या नहीं, तो उन्होंने करीब करीब कहा है कि वहाँ नहीं घुसेंगे।
जी।
और अमेरिका का अगर ये कल्पना है कि वो डायरेक्टली वहाँ अपना फोर्स लैंड करके वेनेज़ुएला को कब्जा कर सकते हैं, अफ़गानिस्तान से भाग रहे हैं, इराक से भागे हैं, सीरिया से विड्रॉल की बात कर रहे हैं, तो अमेरिका को मुझे नहीं लगता इतनी ताकत इस वक्त है वेनेज़ुएला में जाके वेनेज़ुएला में तख्ता पलट के और उसके बाद भी किसी को कायम करके वहाँ कंट्रोल कर पाएंगे स्थितियाँ।
जी।
उसका ये अगर कोशिश करेंगे तो वेनेज़ुएला के तेल का जो भंडार है, जो दुनिया में सबसे बड़ा भंडार माना जाता है, और वो भंडार भी मार्केट से हट जाएगा।
जी।
एक तरफ से ईरान सैंक्शंस में है, रशिया सैंक्शंस में है, वेनेज़ुएला सैंक्शंस में है, वहाँ पर भी अगर जंग की आ, कोई संभावना होती है तो मुझे लगता है दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा क्राइसिस ख़ास तौर से हाइड्रोकार्बन के लेकर पैदा होगा। तो होपफुली आशा करते हैं कि इतना विपरीत बुद्धि अमेरिका के पास नहीं होगा। हालांकि Trump पर कोई विश्वास नहीं किया जा सकता है।
जी।
तो विनाश की ओर जा रहे हैं और दुनिया को भी ले जा रहे हैं, नहीं वो देखना पड़ेगा। मुझे लगता है कि एक लिमिट के बाद ये लोग इसके बाहर जा नहीं पाएंगे, जा नहीं पाएंगे। तो Maduro अगर इस एक दो महीना इससे टिक जाते हैं तो गुआइडो देश छोड़ के कहीं और भाग जाएगा और ये वहीं के तो वहीं ख़त्म हो जाएगा।
और लोग जो हैं वेनेज़ुएला के लोग, वो भी एक विरोध प्रदर्शन इस तरह से कर रहे हैं, जिस तरह में ये वेस्टर्न मीडिया में एक नैरेटिव तैयार किया जा रहा है, उसके खिलाफ सोशल मीडिया के थ्रू काफ़ी एक फाइट बैक की तरह से जो क्या स्थिति है, ज़मीनी स्थिति है, उसको भी दिखाने की कोशिश लोगों की तरफ से हो रही है, ताकि जिस तरह से आपने कहा कि ये जंगल की जो राजनीति है ये अंतर्राष्ट्रीय लॉ से भी ऊपर ना जाए।
हाँ, इस पे तो देखिए मनगढ़ंत चीज़ें तो उनकी मीडिया में जितनी आ रही है, सीएनएन में दो सोल्जर्स को पेश किया, वर्दी पहन के कह रहे हम Maduro सरकार से नाराज़ हैं, हम सरकार आर्मी छोड़ दिए हैं, जबकि उसकी आर्मी वर्दी के ऊपर जो लिखा हुआ है इससे साफ साबित होता है कि वो पुराना वर्दी है जो इस वक्त अमरी वेनेजुएलन आर्मी नहीं पहनती।
जी। जी।
तो इन तरह की मनगढ़ंत फेक न्यूज़ जिस New York times, Washington post, इस सीएनएन, ये सब इस फेक न्यूज़ में लगे हुए हैं। वो फेक न्यूज़ की बात करते हैं। अमेरिका जी के स्वार्थ जब आता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, जिस तहत वो फेक न्यूज़ उसके जितना फेक न्यूज़ पैदा करता है करते हैं, तो वो तो और कोई पक्ष कर, कर ही नहीं सकता। इराक युद्ध के वक्त पे हमने देखा था वो weapons of mass destruction Saddam के पास है, डब्ल्यूएमडी।
जी।
तो इस तरह अभी यहाँ भी मनगढ़ंत चीज़ें पैदा किया जा रहा है। हाँ, हमारे जैसे चैनल्स हैं दुनिया में, छोटे छोटे डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे हमारे जैसे हैं, दूसरे लोग जो आप कह रहे हैं सोशल मीडिया, इस पे इस वक्त एक उसके इसके खिलाफ एक फाइट बैक है। पर ये नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए जो नैरेटिव बड़े मीडिया हाउसेस बनाते हैं उसके लिए ए, उसका एक असर दुनिया पे पड़ता है।
नैरेटिव।
अभी भी वो डीलेजिटिमाइज्ड नहीं है, अभी भी उनके चीज़ों में लोग कुछ न जितने बार वो गलत साबित होते फिर उन्हीं पर आस्था क्यों लोगों का है मुझे नहीं मालूम। फिर भी ये इराक युद्ध के बाद अभी भी उन पे लगता है वहाँ के जनता, उनकी लोकल अमेरिका के लोगों का, यूरोप के लोगों का अभी भी उनके अपने मीडिया पे एक आस्था है कि इतना झूठ तो नहीं बोल रहे होंगे। और मेरे ख्याल से जब तक ये आस्था रहेगी तब तक हमारे लिए इस चीज़ों को, इनको फाइट बैक करने में उन देशों में कम से कम उनकी जनता के बीच में मुश्किल पड़ेगी। पर सच्चाई बहुत देर तक आप छुपा नहीं सकते। ये हकीकत है और इस हकीकत के सहारे Maduro ये क्राइसिस से उभर पाएंगे नहीं, हमको देखना पड़ेगा।
तो इसी सवाल के साथ कि क्या Maduro टिक पाएंगे जब तक ये क्राइसिस खत्म होता है या नहीं, NewsClick आपको और भी अपडेट्स लाता रहेगा वेनेज़ुएला से। हमारा ये कार्यक्रम देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया। शुक्रिया प्रबीर, हमारे दर्शकों को वेनेज़ुएला की स्थिति समझाने के लिए। Thank you.